नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Prime Tv, मैं कीर्ति लेकर हाजिर हूँ देश और दुनिया की तमाम खास खबरें। लेकिन उससे पहले Prime Tv के आप सभी दर्शकों को रक्षाबंधन की ढेरों शुभकामनाएं। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता कल्याण सिंह का आज शनिवार को शनिवार को लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया। कल्याण सिंह का अंतिम दर्शन किया जा सकेगा, जबकि सोमवार को उनके अंतिम संस्कार उनका होगा। पूर्व मुख्यमंत्री और पूर्व राज्यपाल कल्याण सिंह का शव लखनऊ स्थित उनके आवास पर ले जाया गया, जहां उनका अंतिम दर्शन के लिए लोगों की भीड़ उमड़ी। यहां पर अंतिम दर्शन के बाद पूर्व मुख्यमंत्री को उनके पैतृक जिले अलीगढ़ ले जाया गया। उतरौली के नरौरा में अंतिम संस्कार 23 अगस्त को होगा। बीजेपी के कद्दावर नेता रहे कल्याण सिंह के पार्थिव शरीर को दर्शन के लिए रविवार को विधान भवन और फिर बीजेपी कार्यालय पर भी रखा जाएगा। रविवार दो बजे अलीगढ़ के लिए उनका शव ले जाया जाएगा। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता शहबाज जुड़ चुके हैं। शहबाज, इतिहास रचने वाले आज खुद इतिहास के पन्नों में दर्ज हो गए हैं।
बिल्कुल कीर्ति, बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह का निधन हो गया तो कहीं ना कहीं काफी सियासी गलियारों में काफी शोक की लहर दौड़ पड़ी, क्योंकि काफी दिग्गज नेताओं में उनकी गिनती होती थी। और भाजपा की अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश में अगर भाजपा को जिंदा करने वाले अगर किसी नेता में अगर किसी के नाम नाम आता है तो वो कल्याण सिंह का नाम आता था। और उन्होंने राम मंदिर जैसे आंदोलनों को यहाँ पर हवा दी थी। और चाहे उसकी बाबरी विध्वंस की अगर बात करी जाए तो जिसकी जिम्मेदारी खुले तौर पर उन्होंने खुले मंच से ली थी कि हाँ मैं इसकी जिम्मेदारी लेता हूँ। और तमाम ऐसी हिंदुत्व चेहरे के बलबूते उन्होंने जो अपनी छवि बनाई थी, तो कहीं ना कहीं बीजेपी जो उत्तर प्रदेश में आज जिंदा है तो कहीं ना कहीं कल्याण सिंह का उसमें का, काफी अहम योगदान है और हमेशा माना जाएगा। जी कीर्ति,
इच्छा थी उनकी राम मंदिर देखने की, वो भी पूरी नहीं हुई, जिसको लेकर हमेशा वो जिक्र कर रहे थे और जाने की भी इच्छा थी दीपावली पे भी, उस वक्त भी नहीं जा पाए। कद्दावर भी नेता है, काफी ज्यादा पक्ष ही नहीं विपक्ष में भी बड़ा बोलबाला था और लंबे वक्त से राजनीति में सक्रिय थे। बीजेपी की नींव रखने वाले, मजबूती देने वाले उत्तर प्रदेश में कल्याण सिंह ही थे।
जी कीर्ति, बिल्कुल कि राम मंदिर आंदोलन की अगर बात करी जाए कि जब उन्होंने चाहे वो कार सेवकों का साथ जाना हो, चाहे जिस तरीके से इस आंदोलन को मजबूती देना हो, तो उन्होंने राम मंदिर से जुड़कर जो काफ़ी चीज़ें जो उन्होंने करी थी वो हमेशा याद रहेगी। और साथ ही साथ जिस तरीके से उनका जाना है तो कहीं ना कहीं एक बीजेपी ही नहीं बल्कि कई अन्य पार्टी के जितने भी पुराने नेता हैं उन्होंने सबने ट्वीट कर उनको श्रद्धांजलि दी थी। कल रात बीती रात से ही जो उनको श्रद्धांजलि देने का जो सिलसिला है वो लगातार चालू है, लगातार जारी है। लगातार कई दिग्गज से दिग्गज नेता जो है उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं। कोई Twitter के माध्यम से, कोई वहां पहुंचकर जहां उनका पार्थिव शरीर इस वक्त मौजूद है, जहां पर है। और आपको बता दें कि जिस तरीके से उनका पार्थिव शरीर अभी बीजेपी मुख्यालय भी लेके आया जाएगा, जहां पर उनके अंतिम दर्शन हो सकेंगे। उसके बाद आज दोपहर दो बजे करीब अलीगढ़ उनके पैतृक आवास जहां उनकी पैदाइश थी वहां लेकर जाया जाएगा और कल जो है उनका सोमवार को अंतिम संस्कार किया जाएगा। तो जिस तरीके से कीर्ति उनका एक राजनीतिक सफर रहा, उनका काफी छोटे से ही उन्होंने शुरुआत करी और इतने बड़ा लंबा सफर उन्होंने तय किया, तो कहीं ना कहीं काफी अहम योगदान उनका जो है माना जा रहा है भारतीय जनता पार्टी को उत्तर प्रदेश में जिंदा रखने का।
शहबाज, राज, राजनीतिक में भी दृढ़ निश्चय और संकल्प रखने वालों में से वो एक थे। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो गरिमा निभाने वाले कल्याण सिंह जैसे व्यक्तित्व अब हमारे बीच नहीं रहे, लेकिन उनकी राजनीतिक सफर और उनकी यादें हमेशा ही लोगों के जहन में रहेंगी। जिस तरह से बाबरी विध्वंस हो, राम मंदिर के दर्शन करना चाहते थे वो, लेकिन उनकी अंतिम इच्छा पूरी नहीं हुई। हालांकि उनको कल उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। वहीं बढ़ते आगे, अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे के बाद वहां के हालात खराब होते जा रहे हैं। ऐसे में भारत सरकार ने अफगानिस्तान से अपने नागरिकों को निकालने के लिए अभियान तेज कर दिया है। अफगानिस्तान में फंसे सत्तासी भारतीयों को स्वदेश वापस लाने की कवायद शुरू हो गई है। इन सभी सत्तासी लोगों को एयर इंडिया के विमान से दिल्ली लाया जाएगा। तो इससे पहले विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरविंद बागची ने ट्वीट कर बताया, अफगानिस्तान में फंसे भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए लगातार काम किया जा रहा है। एयर इंडिया के विमान ताजिकिस्तान से सत्तासी भारतीयों को लेकर नई दिल्ली पहुंच रहा है। इसमें दो नेपाली नागरिकों को भी शामिल किया गया है। पीडीपी अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ने केंद्र की बीजेपी सरकार को धमकी देते हुए कहा कि जैसी हालत अमेरिका की अफगानिस्तान में हुई है, वैसी ही कश्मीर में भारतीय सेना की होगी। मुफ्ती ने गुलाम कुलगाम में एक जनसभा में अफगानिस्तान का हवाला देते हुए कश्मीर में भी ऐसे ही उलटफेर की चेतावनी देते हुए अमेरिकी सेना जैसा हाल होने की बात कही है। महबूबा के अनुसार पिछले कुछ समय के जिस तरह जम्मू कश्मीर में लोगों का दमन किया गया है और लोगों के सभी अधिकार छीने गए हैं, उसकी प्रक्रिया में लोगों का गुस्सा फूटा है, तो कश्मीर में भारतीय सेना का भी वही हश्र होगा जो अफगानिस्तान में अमेरिका का हुआ है। उन्होंने कहा कि चींटी अगर हाथी की सूंड में घुस जाए तो हाथी का जीना हराम कर देती है।
उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के निधन से पूरे देश में शोक की लहर देखने को मिल रही है। दिग्गज से दिग्गज नेता उन्हें याद कर श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं। वहीं उत्तराखंड के पूर्व सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने भी उन्हें श्रद्धांजलि ट्वीट कर अर्पित की। साथ ही राम मंदिर में उनके योगदान को एक बार फिर लोगों के जहन में जिंदा किया। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि अयोध्या में श्री रामलला मंदिर बने, उसके लिए मार्ग प्रशस्त करने का काम करने वाले कल्याण सिंह आज हमारे बीच नहीं रहे। राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण में उनकी भूमिका को सदा सर्वदा याद किया जाएगा। वो एक साहसी नेता थे जिन्होंने बाबरी ढांचा गिराने की जिम्मेदारी स्वयं ले ली थी। रक्षाबंधन के मौके पर यात्रियों की सुविधा के लिए दिल्ली मेट्रो ने ट्रेन की टाइमिंग में बदलाव किए हैं। इस दिन होने वाली ज्यादा यात्रियों को ध्यान में रखते हुए मेट्रो को सुबह जल्दी शुरू करने का निर्णय लिया गया है। दिल्ली मेट्रो ने ट्वीट कर यात्रियों को जानकारी दी है कि पिंक लाइन पर मेट्रो सुबह साढ़े छह बजे से चलना शुरू होगी, जबकि मैजेंटा लाइन पर सुबह छह बजे से मेट्रो का संचालन होगा। इसके अलावा रेड लाइन एक्सटेंशन पर मेट्रो सुबह साढ़े पांच बजे से और ब्लू लाइन एक्सटेंशन पर सुबह छह बजे से मेट्रो चलनी शुरू होगी। ये टाइमिंग आज के लिए बस लागू होगी। बता दें कि दिल्ली मेट्रो को पूरी क्षमता के साथ चलने की इजाजत दी जा चुकी है। यात्री मेट्रो की सभी सीटों पर यात्रा कर सकेंगे। हालाँकि यात्रा के दौरान मास्क पहनना रहना अनिवार्य होगा। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी रक्षाबंधन के मौके पर आज के लिए महिलाओं को मुफ्त बस यात्रा का लाभ दे चुके हैं। वहीं आज से साप्ताहिक बंदी भी खत्म करने का ऐलान कर दिया गया है। वीकेंड लॉकडाउन अब से राज्य में पूरी तरह से हटा दिया गया है। राजधानी दिल्ली में बारिश ने पिछले तेरह सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। 2007 के बाद पहली बार अगस्त महीने में 24 घंटे के भीतर इतनी ज्यादा बारिश हुई। मौसम विभाग के पूर्वानुमान है कि अगले दो तीन दिनों तक दिल्ली में मानसून सक्रिय रहेगा। इसके बाद मौसम साफ हो जाएगा। तेज बारिश की वजह से कॉलोनियों के साथ मुख्य सड़कों पर भी जल जमाव देखा गया। दिन भर ITO, Minto bridge, ring road समेत दिल्ली की ज्यादातर प्रमुख सड़कों पर पानी भरा रहा। इसका असर वाहनों की रफ्तार पर पड़ा। प्रमुख रास्तों पर जाम लगने के बाद पूरे सफर के वाहन रेंगते हुए आगे बढ़ते रहे। लोगों का मिनटों का सफर तय करने में घंटों का समय गया। उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने प्रदेश में महिला और बेटियों के लिए मिशन शक्ति के तीसरे चरण की शुरुआत की है। लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में राज्यपाल आनंदीबेन पटेल और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने सीएम योगी आदित्यनाथ के साथ इस मिशन का आगाज किया। मिशन शक्ति का तीसरा चरण महिलाओं को रोजगार की मुख्यधारा से जोड़ते हुए उनकी सुरक्षा के लिए प्रतिबद्ध रहेगा। बता दें कि महिला की सुरक्षा के लिए योगी आदित्यनाथ ने कहा कि स्वावलंबी, सुरक्षित व सशक्त नारी नए उत्तर प्रदेश की नींव है। हम इस नींव को मजबूत करने के लिए मिशन शक्ति का तीसरा चरण शुरू कर रहे हैं।
जालौन में पिछले कुछ दिनों में पहले समीवर्ती नदियों में आई बाढ़ से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया था, लेकिन अब नदियों का जलस्तर घटना शुरू हो गया है। तो प्रशासन के सामने सबसे बड़ी चुनौती उन लोगों के पुनर्वास की है जो बाढ़ की वजह से बुरी तरह से प्रभावित हुए हैं। हालाँकि इस बीच सूबे के मुख्यमंत्री से लेकर जल शक्ति मंत्री और जिले की प्रभारी मंत्री ने भी प्रभावित क्षेत्रों में हर संभव मदद पहुँचाने गए। लोगों को फिर से सामान्य जीवन जीने के लिए मदद को लेकर प्रशासन के साथ मिलकर हर संभव कोशिश की जा रही है। इसको लेकर मंडलायुक्त ने समीक्षा बैठक में राहत और बचाव कार्यों में तेजी लाने पर जोर दिया और संबंधित लोगों को निर्देश भी दिए थे। गाजीपुर में रेलवे टिकट के अवैध धंधे पर अंकुश लगाने के लिए टीम एक्टिव हो गई है। प्रभारी नरेश कुमार मीणा और सिटी स्टेशन आरपीएफ प्रभारी उदय राज के साथ में मिलकर कार्रवाई की गई। संयुक्त टीमों ने छापेमारी करते हुए टिकटों का अवैध कारोबार करने वाले शातिरों को गिरफ्तार कर लिया। पकड़े गए शातिरों के पास से टीम ने लैपटॉप, प्रिंटर और मोबाइल को बरामद किया है। साथ ही करीब चौंतीस हजार रुपए कैश को भी बरामद किया गया है। प्रभारी नरेश कुमार मीणा ने बताया कि रेल के अवैध टिकट बेचने की शिकायत काफी दिनों से मिल रही थी। मुखबिर से मिली सूचना के आधार पर गाजीपुर, वाराणसी और बिहार की संयुक्त टीम ने छापेमारी करते हुए आरोपी को जेल भिजवा दिया है। राजधानी लखनऊ में पूर्व न्यायाधीश चंद्रभूषण पांडे के द्वारा लिखी गई 75 साल बदलते भारत की कहानी पुस्तक का विमोचन किया गया। पुस्तक में उन्होंने कोरोना काल में 75 सालों में बदलते भारत की कहानी को विस्तार से लिखा। इस अवसर पर चंद्रभूषण पांडे ने बताया कि उनके द्वारा लिखित इस पुस्तक में सैकड़ों ज्वलंत मुद्दों पर सवाल उठाए गए हैं। पांडे ने अपनी पुस्तक में कांग्रेस की जमकर तारीफ की। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी का भारत की आजादी में महत्वपूर्ण योगदान रहा, लेकिन यदि कांग्रेस में सोनिया नेतृत्व समाप्त हो जाए तो देश में कांग्रेस ही एकमात्र ऐसी पार्टी है जिसका देश की आजादी में महत्वपूर्ण योगदान रहा। उन्होंने बताया कि भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने की बात भी कही जा रही है। हर साल की तरह इस साल भी भारी बारिश के बाद सिद्धार्थनगर में बाढ़ ने कहर बरपाना शुरू कर दिया है। जिले में बहने वाली दो नदियाँ खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं, जिससे उसका व जोगिया ब्लॉक क्षेत्र में हजारों बीघे खेत पानी से बर्बाद हो गए हैं। गाँव के किनारे तक नदियों का पानी पहुँच चुका है, जिससे कई क्षेत्रों में स्थित खेत खलिहान, स्कूल, आंगनबाड़ी केंद्र में पानी भर गया है। लोग परेशान हैं, लेकिन उनकी समस्या को दूर करने के लिए प्रशासनिक मदद अभी तक नहीं पहुँची है। प्रभावित इलाकों में ग्रामीण शासन से मदद की गुहार लगा रहे हैं, लेकिन अभी तक इनकी सुनने वाला कोई नहीं है। बीते कई दिनों से रुक रुक कर हो रही बारिश से लगातार नदियों का जलस्तर बढ़ रहा है। जोगिया ब्लॉक का संगलदीप गांव टापू बन चुका है। राप्ती नदी का पानी इस गांव के चारों ओर फैल चुका है, जिससे यहां के निवासियों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। लोग नाव के सहारे बाहर जाकर अपनी जरूरतों को पूरा कर रहे हैं। चारों ओर केवल पानी ही पानी नजर आ रहा है। इस गांव के लोगों का कहना है कि सरकार अगर अमरिया गांव से एक बांध बंधा या पुल गांव के लिए बना दे तो इस समस्या का स्थायी समाधान हो जाएगा।
यहाँ पर सर हर साल बाढ़ आती है और चारों तरफ से नदी ही नदी है हमारे यहाँ। जब बाढ़ आती है तो सब पूरा खेती मतलब डूब जाता है और जो भी मतलब किसान खेती किए हैं सब मतलब डूब जाता है पानी में और सबकी मतलब फसल बर्बाद हो जाती है। और कोई भी यहाँ पर सुनवाई और कार्रवाई मतलब कोई भी अधिकारी कुछ करते नहीं हैं।
उत्तर प्रदेश की खास खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही। जल्द हाजिर होंगे, तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Prime Tv.